जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, दो तीन दिन से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें सिख कम्युनिटी कह रही है कि हमारी दो बच्चियाँ धनमीत और मनमीत मिसिंग हैं, जिसमें मनमीत को तो ये वो बोल रहे हैं कि उन्होंने मनमीत को रिकवर कर लिया है और धनमीत जो है, धनमीत स्टिल मिसिंग है अभी भी, धनमीत को हमें दिया जाए। और उनकी जो स्टेटमेंट हुई है वो गन पॉइंट पे हुई है, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं है। धनमीत मैं हूँ, मेरा मसला आज का नहीं है। मैं 2012 में कन्वर्टेड हुई हूँ, 2014 में मेरे निकाह हुए हैं मेरे बैचमेट मुजफ्फर के साथ, जो मेरी और उसकी रजामंदी से हुए हैं। उसके बाद 6 जून 2021 मैं अपने घर से निकली। मैंने अपने घर में कॉल भी किया कि मैं अपनी मर्ज़ी से निकली हूँ, मुझे ढूंढना नहीं। और विद इन दो घंटे में पुलिस ने मुझे लोकेट कर दिया और सदर पुलिस स्टेशन बागात ले आए, जिसमें ऑलरेडी पूरी सिख कम्युनिटी और मेरी फैमिली वहाँ पर थी। उसके बाद एसएचओ ने मेरा स्टेटमेंट लिया, जो मेरा स्टेटमेंट सिर्फ ऑरल ले रहा था। मैंने उसको ये बोला, आप मेरा स्टेटमेंट रिटर्न कीजिए, आप जो मैं बोल रही हूँ आप रिटर्न कीजिए। मैं उनको ये बता रही थी 2012 में मैं कन्वर्टेड हुई हूँ, 2014 में मेरे निकाह हुए हैं, मेरे डॉक्यूमेंट्स हाई कोर्ट के हैं, आप एक बार डॉक्यूमेंट्स चेक कीजिए मेरे। और इतना सब कुछ सुन के भी लड़के को लॉकअप में डाला गया था, उसके ऊपर एक्ट्स और चार्जेस लगा दिए गए थे। मैं उनको बार बार बोल रही थी कि मेरा 2012 में कन्वर्टेड हूँ मैं मैं 29 ईयर ओल्ड गर्ल हूँ, मैं एक छोटी बच्ची आपने पकड़ के नहीं लाई कि आप मुझे मेरी फैमिली की ओर हैंड ओवर कर रहे हो। वो उन्होंने मेरी फैमिली को बिना कोई मेरी स्टेटमेंट रिटर्न किए हुए मेरी फैमिली को मुझे दे दिया। मैं बार बार उनसे ये कह रही थी कि प्लीज़ आप मेरे डॉक्यूमेंट्स देखिए। उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट्स चेक भी किए, स्टिल उन्होंने मेरी फैमिली को मुझे हैंड ओवर कर दिया। और उसके बाद ही नेक्स्ट डे सेवेंथ को मेरी फैमिली मुझे यहाँ से जम्मू ले गई। और जम्मू जाते ही क्या हुआ, जम्मू जाते ही वो लोग मुझे पंजाब ले गए। पंजाब में मेरे को अलग अलग फेडरेशंस मिलने आ रहे थे, वो मेरे को ब्रेन वॉश कर रहे थे, वो वहाँ पर मेरे को ये समझा रहे थे कि आप जो स्टेटमेंट है वो अगेनेस्ट देना, लड़के के फेवर में नहीं देना। मैं वहाँ पर भी सबको यही बोल रही थी कि लड़के ने मेरे को कोई किडनैप नहीं किया है, मैं अपनी मर्ज़ी से आई हुई हूँ, हमारे पास हाई कोर्ट के डॉक्यूमेंट्स हैं, आप वो देख सकते हो। लड़के के ऊपर जो भी एक्ट्स लगे हैं वो बेसलेस हैं, फॉल्स हैं, क्योंकि ये सब मेरी रजामंदी से हुआ है। हमारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो हाई कोर्ट के डॉक्यूमेंट्स हैं। इतना सुनने के बाद भी उन्होंने मुझे कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, हम आपको उनके पास वापस नहीं भेज सकते हैं। मैं उनको बार बार कहती थी आपने कोई 16 साल की बच्ची पकड़ के नहीं लाई है, मैं एक मैच्योर गर्ल हूँ और मैं एक एडुकेटेड गर्ल हूँ। इतना सुनने के बाद भी वो मुझे यही थ्रेटनिंग दे रहे थे कि अगर आपने ऐसा स्टेटमेंट वहाँ पर दे दिया जो स्टेटमेंट लड़के के फेवर में होगा तो हमारे शूटर्स वहाँ पर बाहर आपका वेट कर रहे होंगे, आपको निकलते ही शूट कर दिया जाएगा, या तो वैसा नहीं अगर हम करेंगे एसिड अटैक तो आप पे हो जाएगा, या हम उनकी फैमिली पे एसिड अटैक कर देंगे। वो मुझे थ्रेटनिंग सीधे दे रहे थे मेरे फेस पे।
उसके बावजूद भी मैंने उनको कोई वीडियो नहीं दिया। वो मुझे कह रहे थे आप हमें अपना वीडियो दीजिए, वो वीडियो हम कश्मीर में दे देंगे, कश्मीर का जज उस वीडियो पे अपनी जजमेंट दे देगा। लेकिन मैं उनको कह रही थी ठीक है वीडियो तो मैं वीडियो तो मैं नहीं दूंगी, अगर मैं स्टेटमेंट दूंगी, मैं जज के सामने स्टेटमेंट दूंगी, मैं वहाँ पर ही दूंगी, क्योंकि सब मेरी रजामंदी से हुआ है, मैं किसी बेगुनाह को नहीं फंसा सकती, क्योंकि ये सब कुछ मेरी रजामंदी से हुआ है। मैंने जब मैं घर से निकली, मैंने घर में कॉल भी किया कि मैं किडनैपिंग विडनैपिंग नहीं है, आप लोग मुझे ढूंढना नहीं, मैं अपनी मर्जी से निकली हुई हूँ। और उसके बाद भी उन लोगों ने मेरी बात नहीं सुनी। तो हम जम्मू आ गए क्योंकि उन्होंने आ, उनका जो प्लान था, जो उनका नेक्स्ट प्रोपागंडा वहाँ पर ये था कि लड़की को गोल्डन टेम्पल से बाहर निकालो, लड़की जैसे ही बाहर निकलती है हम इस पे कोई अटैक कर देंगे। मे बी वो कुछ भी हो सकता था, वो एक्सीडेंट भी हो सकता था, वो शूट भी हो सकता था। तो उसके बाद हम एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट देंगे, जिस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हम ये मेंशन करेंगे कि ये एक सडन डेथ हुआ है, इस लड़की का हार्ट कोलैप्स हो गया है या इसको ब्रेन हैमेज हो गया है। हम जो भी करेंगे हम बिल्कुल साफ़ सुथरा करेंगे, हम इसको ये बता देंगे इस पे सिर्फ इसका एक सडन डेथ हुआ है, आप लोगों को कोई कभी किसी चीज़ में नहीं पकड़ सकता है। और ये चीज़ मैंने सुन ली थी, मैंने अपनी फैमिली को मॉर्निंग में इंसिस्ट किया हम यहाँ पर नहीं रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं यहाँ सुसाइड कर लूँगी, हम यहाँ से निकल जाएंगे। हम यहाँ से निकलते हैं, ठीक है जैसा आप बोलोगे जम्मू में मैं आपको ये स्टेटमेंट दे दूँगी, बट मैं पंजाब में ये स्टेटमेंट कभी भी नहीं दूँगी। और उसके बाद हम लोग जम्मू आ गए। जम्मू आते ही जैसे ही हम एक दिन रुके, नेक्स्ट मैं अपनी फैमिली के साथ सिक्स जून से लेके ट्वेंटी फिफ्थ जून तक थी। ट्वेंटी फिफ्थ जून को मॉर्निंग में आ, मेरे फैमिली में कॉल आया कि हम कश्मीर पुलिस से हैं, हम गेट के बाहर हैं, आप आइए। तो आ, मेरी फैमिली में दो बंदे बाहर गए, वो उनसे मिले। वहाँ पर जम्मू जानीपुर की पुलिस भी थी, ये नहीं था कि वहाँ पर खाली कश्मीर पुलिस थी, वहाँ हमारे घर के साथ ही एक पुलिस स्टेशन है, उनकी पुलिस भी वहाँ पर थी। उसके बाद वो मेरे रूम में आए, उन्होंने मुझे बोला मैडम चलिए हमारे पास हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, वो ऑर्डर हमने देखे और सीधे पहले मुझे जानीपुर पुलिस स्टेशन में ले गए। जानीपुर पुलिस स्टेशन के बाद उन्होंने मुझे जानीपुर एसएचओ ने मुझे हैंड ओवर किया कश्मीर पुलिस के हवाले और उन्होंने उनको बोला, जब सब उन्होंने हाई कोर्ट के ऑर्डर्स देखे, हाई कोर्ट के डायरेक्शंस देखे, तो उन्होंने बोला आप लड़की ले जा सकते हैं। और उसके बाद ही हम आगे, हम यहाँ पर पहुँचे, मुझे वुमेंस पुलिस स्टेशन में रखा गया। वहाँ पर मेरे को ना कोई मिलने आया, ना मैं किसी से मिलना ही चाहती थी। और नेक्स्ट डे ही मेरे को आ, सदर पुलिस स्टेशन से पुलिस की गाड़ी आई जो मुझे कोर्ट ले गई।
और आप सब एडुकेटेड हैं, मैं खुद भी एडुकेटेड हूँ, आपको पता है कोर्ट में कोई किसी को गन पॉइंट पे कभी उसकी स्टेटमेंट नहीं ले सकता। अगर ऐसी चीज़ें होने लगी फिर कोर्ट पे भी तो कभी हम यकीन नहीं कर सकते हैं ना, क्योंकि ये सब तो आपको पता ही है, कोर्ट पे कोई किसी को गन पॉइंट पे नहीं रख सकता है। और मेरे को जैसे जम्मू में लाया गया, मैं तो किसी से भी नहीं मिली, मेरे को तो वुमेंस पुलिस स्टेशन में रखा गया। उसके बाद ही सुबह स्क्वाड आई, किसी को नहीं पता था कि मेरी हेयरिंग है, क्योंकि मेरी हेयरिंग ऑलरेडी तीन बार डिले हो गई थी, क्योंकि तीनों बार सिक्स से लेके ट्वेंटी फिफ्थ तक हम आउट ऑफ स्टेशन थे, हम जम्मू, हम पंजाब में थे। मेरी हेयरिंग, मेरी जो हेयरिंग है वो मिस होती गई। हाई कोर्ट के डायरेक्शन से मुझे यहाँ पर बुलाया गया, मुझे कोर्ट तक पहुँचाया गया। कोर्ट में जज साहिबा के सामने मैंने अपनी स्टेटमेंट दी, जिसमें मैंने उनको ये बताया है कि ये सब मेरी रजामंदी से हुआ है। मैं 2012 में कन्वर्टेड हूँ, 2014 में मेरे निकाह हुए हैं मेरे बैचमेट के साथ। उसके ऊपर जितने भी एक्ट्स एलिगेशंस हैं वो बेसलेस हैं, वो फॉल्स हैं, और उन्होंने मेरी स्टेटमेंट सारी रिटर्न रिकॉर्ड कर दी। तो आप सब भी ये जानते हैं कि अगर जज के सामने भी कोई किसी को गन पॉइंट पे रख सकता है तो हम तो किसी पे यकीन नहीं कर सकते हैं। आप सब तो जानते ही हैं ना, सबके फैमिली मेंबर्स, किसी का कोई कोर्ट में होगा, सब सब इसमें जानते हैं कि जज के सामने ये चीज़ें नहीं हो सकती हैं। अगर ये चीज़ होनी होती है तो पहले ही हो गई होती, फिर तो ये मुझे आराम से यहाँ पर ला सकते थे अगर मेरी स्टेटमेंट ऐसी होनी होती। और जज के सामने ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये आप सब वेल नोइंग और वेल अवेयर हैं। और मैं एक एडुकेटेड गर्ल हूँ, मेरे को पता है मेरे राइट्स क्या हैं क्या नहीं है। सो प्लीज़ आप इसको एक रिलीजन का मसला मत बनाइए, एक पॉलिटिकल इशू मत बनाइए, एक माइनॉरिटी किस्सा मत बनाइए, क्योंकि जो चीज़ अपनी रजामंदी से होती है उसको माइनॉरिटी में मत लाइए, क्योंकि मैं अपनी मर्ज़ी से कन्वर्टेड हुई हूँ। और प्लीज़ मैं सबसे ये बोल रही हूँ कि ये दो दिन और तीन दिन का मसला नहीं है, 2012 का मसला है। मेरे डॉक्यूमेंट्स पूरी सिख कम्युनिटी के पास हैं इस टाइम पर। मुझे समझ नहीं आ रहा है वो ये क्यों बोल रहे हैं गन पॉइंट पे रखा गया है। हम कोई छोटे बच्चे नहीं हैं, मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ, मैं 28 इयर्स ओल्ड गर्ल हूँ। मेरे को कौन गन पॉइंट पे रख सकता है? ऐसा है कि ऐसा भी होने लगा, गन पॉइंट पे स्टेटमेंटें होने लगी, फिर तो मुझे लगता है हर एक स्टेटमेंट ऐसी होनी चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरी हर स्टेटमेंट जो है वो मेरी रजामंदी से हुई है, मेरे को कोई दबाव किसी का नहीं था, किसी का भी मेरे को। इनफैक्ट अगर दबाव मुझे दिया गया वो मेरे को बाहर दिया गया कि अगर आप कश्मीर में आपने लड़के के फेवर में कोई भी स्टेटमेंट दी, हम आपको ज़िंदा नहीं रखेंगे, आप पे अटैक होने वाला है, उसकी फैमिली में होने वाला है, उसके ऊपर हो जाएगा, लड़के को हम कभी सेंट्रल जेल से नहीं निकलने देंगे। यहाँ पर तो वैसा मेरे को कोई थ्रेटनिंग नहीं था, मैंने तो फ्रीली अपनी सारी स्टेटमेंट यहाँ पर दी है। और प्लीज़ मैं आप सबसे ये बात बोलती हूँ, इसको प्लीज़ रिलीजन को बीच में मत लाइए, माइनॉरिटी को कम से कम बीच में मत लाइए, क्योंकि ये माइनॉरिटी का किस्सा नहीं, आप लोग प्रोपागेंडा बना रहे हो माइनॉरिटी में ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे को अपने राइट्स पता है, मेरे राइट्स क्या हैं। सो प्लीज़ आप ये चीज़ें मत इसमें कीजिए, माइनॉरिटी को बीच में मत कम से कम लाइए कि माइनॉरिटी को देके हमारी बच्चियों के साथ ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, क्योंकि बच्चियाँ बच्ची नहीं है। जो बच्ची twenty eight years old girl है उसको तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, वो अपने राइट्स खुद चुन सकती है, राइट टू रिलीजन।
राइट टू मैरिज ये तो आप सब नोएंगे इस बारे में। सो प्लीज़ रिलीजन के नाम पे ये दंगे फसाद मत करवाइए, ये डिमांड मत कीजिए वो मिसिंग है। मैं कोई मिसिंग नहीं हूँ, मैं जहाँ पर हूँ मैं अपनी मर्ज़ी से हूँ और मैं बहुत खुश हूँ। सो प्लीज़ इसको रिलीजन का नाम और माइनॉरिटी का नाम मत बताइए। मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ जिसको आ, बोल कर ये करके ये चीज़ कराई जाए। फिर तो मैं अपनी फैमिली के साथ पूरा ट्वेंटी फाइव डेज़ थी जिसमें उन लोगों ने आ, मेरी थ्री हेयरिंग्स मिस हुई हैं यहाँ पर और फोर्थ हियरिंग में जब हाई कोर्ट के डायरेक्शंस थे तब मैं यहाँ पर पहुँची हुई हूँ। सो प्लीज़ आप इसको माइनॉरिटी का किस्सा मत बनाइए, इसको इतना बड़ा पॉलिटिकल इशू मत बनाइए। जो चीज़ अपनी रजामंदी से हुई है उस चीज़ को प्लीज़ आप लोग पॉलिटिकल इशू और रिलीजन इशू मत बनाइए। Okay, thank you.